क्या कैंसर जैसी बिमारी को ठीक करने के लिए अब डॉक्टर्स की ज़रूरत नहीं क्या कैंसर जैसी बिमारी भी रेकी से हील की जा सकती है चलिए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं रेकी के ग्रैंड मास्टर से रेकी को जैसे हम यूज करते हैं तो एसा कुछ नहीं है कि हम हम इतने सारे टूल से हैं जिसमें कि हम अगर कोई भी इस्तेमाल करेंगे 100% कियूर होता है बट पहला सिस्टम है सर बिलीफ अगर कैंसर पेशन का बिलीफ सिस्टम ही खराब है तो उसी कारण से तो कैंसर आया है दभी हुई समवेदना दभी हुई इच्छा ही अंदर के लिए हानिकारख होती है इसे ठीक करने के लिए किसी हीलिंग को बहुत प्रचंड लेवल तक प्रकांड लेवल तक सीखने ही ज़रूद नहीं है कि ग्रैंड मास्टर बनोगे तब ही यहीलिंग कर पाऊगे छोटा चार साल का बच्चा यहीलर होता है मैंने चार साल के बच्चे को अट्यूनमेंट दिया था माता के गर में बच्चा था तब अट्यूनमेंट लिया था माता ने भी बच्चे ने भी और जब पैदा होके आया ना आज भी उसकी एनरजी जो हाथों पर आती ही ना मेरे गजब एनरजी है यह कोई ऐसी विद्धा नहीं है कि इसके लिए बॉड़ी का रेशो होना ज़रूरी है सर हो सकता है कोई दिखने में बहुत बड़ा हो पर उसका औरा ना उसकी उमर से भी बहुत बड़ा हो छोटे-छोटे गुरु होते हैं गुरुकिल के अंदर कि शरीर होगा तो महताजी बनी हुई है कि उर्जा होगी समय और शरीर यह तो आते जाते रहते हैं सर उर्जा थी उर्जा है उर्जा रहेगी आप किस शरीर से आते हैं कि सवस्था से आते हैं आपका कास्ट, कम्यूनिटी, क्रीड क्या है आप किस belief system से आते हैं, hardly makes a difference energy is persistent energy थी, है और रहेगी तो ये ना ऐसा नहीं कि हम cancer की healing में कुछ अलग technique यूज करते हैं, ये सरफ belief system है मैंने NLP का use भी किया इसे cancer को heal करने में, switch words का भी यूज किया बहुत बार, कि यसे लोग cancer बोल के डर जाते हैं, मैंने cancer word हटा दिया मैंने आपकी dictionary में आज गया, cancer नहीं होगा आप कुछ और यूज करेंगे, बच्चे ने यूज करा पपू किसी ने यूज करा तिंगू, किसी ने यूज करा तॉमी तो मुझे तॉमी हो गया अब सुनने में कैसा लग रहा है, हास्यास पग जब-जब बोल रहा है, खुद ही हास रहा है endorphins release हो रहे है, happy hormones release हो रहे है cancer के चक्कर में negativity आ रहे थी, अब उसने ऐसा method coin कर लिया, happy hormones हो रहे है हर बार हास रहा है, आज सुबह morning meditation कराया और अब आपलोड करूँगा उसे, वो हसने के उपपर है तो लोग कहते है, सर एक घंटे आज तक नहीं हसे इतने ज़्यादा मैं लगातार हसना आपको, एक घंटे तक और हर चीज पर हसाया, बच्चों पर हसाया, बिमारियों पर हसाया गरीबी पर हसाया, अपनी मजबूरियों पर हसाया कहते हैं, सर अपनी अखाद पर तो कभी नहीं हसेते मैं कैसा मैसूस हुआ, कहते हैं, बहुत हलका हसना भूल गया है, सर अब Healing is about feeling the joy अगर आप joy नहीं फील करते हैं, तो आप heal कैसे हो सकते हैं महादेव की उपासना के लिए, seriousness नहीं एक easiest नहीं जरूरी होती है वो जो ease आती है न साथ में, वो आपको connect करती है बहुत स्थिर होकर, बहुत शांत होकर, बहुत ही determined होकर ठीक है काम कर सकते हैं, बट लंबे टाइम तक नहीं बहुत आनंद में रह करना, महादेव को प्राप्त करी लेंगे